जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, एक ऐसा मंत्र बता रही हूँ जो आज तक किसी ने नहीं बताया होगा आप लोगों को, जिसको मंत्र को 11 बार बोलने से ही माता काली सब आप लोगों को बताने लगती हैं। जैसे कि माँ काली की जो भक्ति, पूजा पाठ, मंत्र जाप सभी भक्त करते हैं आज के समय में, तो वो भक्त इसीलिए करते हैं कि माता काली तक वो पहुँच सके। अगर माता काली से कुछ पूछना चाहते हैं अपने लिए या अपने घर परिवार के लिए या फिर किसी बाहर वाले व्यक्ति के लिए या किसी के मन की बातें को जानना चाहते हैं कि भाई सामने वाले व्यक्ति के मन में क्या चल रहा है, यही सब चीज़ें आप लोग चाहते हैं। तो आपको जो मंत्र बताने जा रही हूँ, आपको उस मंत्र को तीन दिन तक लगातार जपना है ग्यारह बार, ठीक है। चौथे दिन आप उस मंत्र का प्रयोग करेंगे जिस तरह से मैं आपको बताऊंगी। जैसे मान लो आपके सामने कोई व्यक्ति बैठा है तो आप उस मंत्र को बोल के उस व्यक्ति की आंखों में देखोगे और उस व्यक्ति के मन में जो भी कुछ चल रहा है वो आपके मन में आकर बैठेगा और वो आपको सब कुछ पता चल जाएगा कि उसके मन में आपके खिलाफ या किसी भी के खिलाफ क्या बातें चल रही हैं और क्या चीज़ उसके अंदर घूम रही है। सब कुछ आप लोगों को माता काली बताने लग जाती हैं जब आप माता काली के इस महामंत्र को तीन दिन तक लगातार सिद्ध करते हैं और ग्यारह बार जपते हैं। तो चलिए दोस्तों, मैं आप सभी भक्तों को इस वीडियो के माध्यम से पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी, लेकिन बताने से पहले आप सभी भक्तों से एक रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पर नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को ऐसी ऐसी जानकारी आगे आगे मिलने वाली है जो आज तक आपको कहीं भी और किसी भी चैनल पर नहीं मिली होगी। तो आज मैं माता काली के भक्तों को जो मंत्र बताने जा रही हूँ, ये एक ऐसा मंत्र है जैसे सामने वाले व्यक्ति के मन की बातों को जानना, उसके मन को पढ़ना कि उसके मन में क्या चल रहा है हमारे लिए। ये बातें आपको माता काली बताती हैं जब आप इस मंत्र का जाप करते हैं। तो देखिए, जो मंत्र मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ ये माता काली का मंत्र है और इस मंत्र को आप लोगों को तीन दिन तक लगातार पहले सिद्ध करना है। मतलब प्रतिदिन तीन दिन तक ग्यारह बार बोलना है, ग्यारह बार सुबह बोलना है पूजा में, ग्यारह बार शाम को पूजा में बोलना है। तब जाके ये तीन दिन में आपका मंत्र सिद्ध होगा और चौथे दिन आप इस मंत्र से कोई भी कार्य करा सकते हैं। मतलब कि जैसे आप पूछेंगे माता काली से कि इस व्यक्ति का बारे में, मतलब जैसे कोई सामने आपके बैठा है तो उसके बारे में आप माता से पूछेंगे इस मंत्र के ज़रिए से, तो माता आपको सब कुछ उसके बारे में बता देगी कि इसके मन में क्या चल रहा है। अगर आप किसी भी चीज़ की पूछा लेना चाहेंगे वो सब कुछ आपको बताने लग जाती है। माता काली खुद बताने लग जाएंगी जब आप माता काली के इस मंत्र को जपते रहेंगे। तो चलिए भक्तों, पहले मैं आप लोगों को मंत्र दिखा देती हूँ। आप सामने स्क्रीन पे मंत्र देख लो और बोल के भी सुना देती हूँ। फिर आप इस मंत्र को एक नोटबुक में नोट कर लेना, फिर आपको किस तरह से इसको यूज़ करना है वो मैं आपको आगे बताऊँगी। सोने की संगली रूपे की कड़ी, ले माई कड़क काल का खड़ी। गुरुवंती गुरुवंदती गुरु के छूटे डाई, बाण फूटे लहू चले मसाण डाइया घड़िया दी ओणी। करी के ओए तो रोड़ का कहाए, चले मंत्र फूरे वाचा, देखूं रोड़ का तेरा इलम का तमाशा। ये वाला मंत्र है जिस मंत्र से आप किसी भी सामने वाले व्यक्ति के मन की बात को बिल्कुल आसानी से जान सकते हैं और उसको पहचान भी सकते हैं कि किस तरह का व्यक्ति है, कैसी इसकी भावना है, क्या इसके मन में चल रहा है। सब कुछ आप एक सामने वाले व्यक्ति के बारे में इस मंत्र के ज़रिए से जान सकते हैं। अब आप लोगों को इस मंत्र को यूज़ कैसे करना है, तो इसको यूज़ करने के लिए आपको तीन दिन तक लगातार इस मंत्र को जपना है। मंगलवार से इसकी स्टार्टिंग करनी है और बुधवार को जपना है और मंगलवार, बुधवार, वीरवार, तीन दिन तक आप इसको मंत्र को जपना है। तीन दिन में आपका मंत्र सिद्ध हो जाएगा। चौथे दिन आप इसका प्रयोग कैसे करेंगे, जैसे मान लो आपके सामने कोई व्यक्ति बैठा है, आप उसके मन की बात जानना चाहते हैं या अपने घर के बारे में कुछ पूछना चाहते हैं, मतलब सब कुछ आपको माता काली इस मंत्र के ज़रिए से बताती है। तो आपको इस मंत्र को फिर एक ही बार बोलना है, बस बस एक बार। जैसे सामने आपके कोई व्यक्ति बैठा है तो आप उसकी तरफ देख के, घोर घोर के देखो, उसकी तरफ, आंखों की तरफ देखो, देख के आपको एक बार इस मंत्र को बोल देना है। उसके मन में जो भी बातें चल रही है, जो उसके मन में चल रहा है, वो आपको माता काली सब कुछ आके आपके अंदर बता जाएगी कि ये किस तरह का व्यक्ति है। तो इस तरह से माता काली से सब कुछ पूछा जाता है। वैसे तो आपको साधना, सिद्धि, मंत्र वंत्र सब कुछ हर एक व्यक्ति बताते होंगे, लेकिन ये मंत्र आपको जल्दी से किसी ने बताया भी नहीं होगा, क्योंकि ये जो मंत्र है ये गुरु के दिए हुए मंत्र है और ये उन्हीं व्यक्तियों के पास होते हैं जिनका कोई गुरु होता है, बल्कि हर किसी के पास नहीं होते हैं। सब गुरुओं के अलग अलग मंत्र होते हैं। जैसे मेरा ये मंत्र मैंने आपको बताया, ये मेरे गुरु का दिया हुआ मंत्र है। तो आप भी इस मंत्र का प्रयोग करें और सभी के मन की बातों को जानें और माता काली आपको सब कुछ बताने लगेगी जब आप जो जो उनसे पूछेंगे। चलिए भक्तों, मैंने आपको अच्छे से समझा दिया। अगर कुछ पूछना है कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब हम आपसे मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता काली, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय।